नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं सचिवालय भर्ती के बारे में। जी हाँ दोस्तों, सचिवालय में आपकी बहुत बड़ी बम्पर भर्ती निकल चुकी है। ऑल इंडिया लेवल की आपकी ये वैकेंसी रहेगी, जिसमें बारह हज़ार चार सौ इक्यावन पदों पर आवेदन आपके मांगे जा रहे हैं। वैकेंसी में आपके यहाँ पे विकास अधिकारी, लेखापाल, क्लर्क ग्रेड सेकंड, चपरासी के पदों पर आपकी वैकेंसी निकली है। जो भी इंटरेस्टेड कैंडिडेट से आवेदन ज़रूर कीजिएगा। पूरा डिटेल में इस वीडियो के अंदर हम बताने वाले कि अप्लाई कैसे करना पड़ेगा, आपकी जो वैकेंसी की जो जॉब लोकेशन रहेगी वो कहाँ पे रहने वाली है, इसके अलावा एप्लीकेशन फ़ीस क्या रहेगी, एज लिमिट का क्राइटेरिया, एजुकेशन क्वालिफिकेशन पूरा डिटेल में जानने के लिए वीडियो को शुरू से लेकर के एंड तक ज़रूर देखिएगा। तो चलिए दोस्तों करते हैं वीडियो को स्टार्ट बिना किसी देरी के। तो वैकेंसी के काफ़ी टाइम से आवेदन स्टार्ट हो चुके थे, लास्ट डेट भी आपकी यहाँ पे निकल चुकी थी, लेकिन फिर से आपकी डेट एक्सटेंड कर दी गई है। सोलह अप्रैल आपकी लास्ट डेट रहने वाली है, इसीलिए मैंने ये वीडियो वापस से बनाया है कि सोलह अप्रैल से पहले पहले सभी कैंडिडेट्स अप्लाई कर दीजिएगा। अब दोस्तों आगे हम बात कर लेते हैं विभिन्न पदों के बारे में। अधिसूचना के अंतर्गत आने वाले पदों के बारे में सबसे पहले हम बात करेंगे योजना विकास अधिकारी की। तेईस सौ चवालीस पदों पर आपकी वैकेंसी निकली है, जिसमें यूआर कैंडिडेट्स के लिए नौ सौ अट्ठारह पोस्टें रहेगी, वहीं ईडब्ल्यूएस के लिए दो सौ ग्यारह पोस्टें, ओबीसी के लिए सात सौ छप्पन, एससी की दो सौ पच्चीस, एसटी की एक सौ नब्बे और एक्स सर्विसमैन की चवालीस वैकेंसीज आपकी रहने वाली है। दोस्तों लेखापाल की पोस्ट आपके यहाँ पे छत्तीस सौ छियासी पदों पे वैकेंसी निकल चुकी है। क्लर्क ग्रेड सेकंड की अगर हम बात करें तो चौंतीस सौ इक्कीस पदों पे आपकी वैकेंसी निकली है। चपरासी के सत्ताईस सौ चौवन पदों पे आपकी वैकेंसी निकल चुकी है। ऑल इंडिया लेवल की आपके यहाँ पे बारह हज़ार से ज़्यादा पदों पे वैकेंसी के आवेदन मांगे जा रहे हैं। वैकेंसी की अगर शैक्षणिक योग्यता की हम बात करें तो योजना विकास अधिकारी की पोस्ट के लिए ग्रेजुएशन होना ज़रूरी है, वहीं लेखापाल की पोस्ट के लिए भी ग्रेजुएशन मांगा गया है। दोस्तों क्लर्क ग्रेड सेकंड की पोस्ट के लिए ट्वेल्थ पास कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं और चपरासी की पोस्ट के लिए दसवीं पास कैंडिडेट्स आवेदन कर सकते हैं। यह आपका एजुकेशन क्वालिफिकेशन का क्राइटेरिया हो गया। इसके बाद में हम बात करेंगे आयु सीमा की। एज लिमिट का क्राइटेरिया मिनिमम अठारह साल का रहने वाला है और मैक्सिमम चालीस साल तक के कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा एस सी कैंडिडेट्स को तीन साल तक, पाँच साल तक की छूट, ओबीसी कैंडिडेट्स को तीन साल तक की छूट और पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट्स को दस साल तक की छूट भी दी जाएगी एज पर गवर्नमेंट रूल्स। दोस्तों अप्लाई कैसे करना पड़ेगा इसके लिए आपको बता दूं कि जो भी यहाँ पे इंटरेस्टेड और एलिजिबल कैंडिडेट्स है आवेदन करना चाहते हैं तो आपके पास लास्ट यहाँ पे मौका रहने वाला सोलह अप्रैल तक का। सोलह अप्रैल तक सभी कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं, आवेदन ज़रूर कीजिएगा। अगर वेतनमान की हम बात करें तो योजना विकास अधिकारी की पोस्ट के लिए पैंतीस हज़ार पाँच सौ रुपये पर मंथ आपकी सैलरी रहेगी। वहीं लेखापाल की पोस्ट के लिए चौंतीस हज़ार पाँच सौ, क्लर्क ग्रेड सेकंड के लिए अट्ठाईस हज़ार छः सौ और चपरासी की पोस्ट के लिए उन्नीस हज़ार दो सौ रुपये पर मंथ आपकी सैलरी रहने वाली है। आवेदन ज़रूर कीजिएगा, ऑल इंडिया लेवल की आपकी वैकेंसी रहने वाली है। अब मिलेंगे आप नेक्स्ट वीडियो में एक नई अपडेट के साथ में, तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों।